हेलो स्टूडेंट, कृषि भौतिकी का जो मॉडल प्रश्न पत्र है उसका दूसरा पार्ट मैं आज भेज रहा हूँ। इसमें विस्तृत उत्तरीय प्रश्न पूछा गया है। बताइए कि बर्फ़ को गर्म करने पर जब तक सारी बर्फ़ पिघल नहीं जाती है तो ताप क्यों नियत रहता है। इसके साथ ही एक आंकिक प्रश्न दिया गया है। सौ डिग्री सेंटीग्रेड ताप वाली पचास ग्राम भाप संघनित होकर पचासी डिग्री सेल्सियस पर जल बनाती है, जल बनती है। भाप की गुप्त ऊष्मा 540 कैलोरी ग्राम है। इस क्रिया में भाप द्वारा दी गई ऊष्मा की गणना। इसके साथ इसमें एक अथवा दिया गया है, संवेग संरक्षण का सिद्धांत और उसकी शर्त। 20 केजी द्रव्यमान का एक पत्थर जो एक पहाड़ी से 15 मीटर पर सेकंड की वेग से गिर रहा है, टूटकर 15 व 5 किलोग्राम के दो टुकड़ों में बंट जाता है। टूटने के बाद बड़े टुकड़े का वेग जीरो हो जाता, छोटे टुकड़े का वेग ज्ञात कीजिए। और बीसवां क्वेश्चन पूछा है, ये दो किन दो दशाओं में सेल की प्लेटों के बीच का विभवांतर सेल के विद्युत वाहक बल के बराबर होता है। इसमें भी एक न्यूमेरिकल पूछा गया है, पच्चीस तथा दो सौ वाट के दो बल्बों को जब विद्युत मेंस, न्यूमेरिकल नहीं है, ऐसे ही पूछा गया है, क्रमशः श्रेणी और समांतर क्रम में जोड़ा जाए तो दोनों स्थिति में कौन सा अधिक, कौन सा बल्ब अधिक प्रकाश देगा, इसका कारण बताइए। और इसमें एक अथवा करके क्वेश्चन है, आपेक्षिक घनत्व किसे कहते हैं, इसका मात्रक लिखिए। आर्किमिडीज का सिद्धांत, बर्फ और समुद्री जल का यदि आपेक्षिक घनत्व दशमलव नौ तथा एक दशमलव शून्य तीन है तो बर्फ तैरते हुए बर्फ के टुकड़े का कितना भाग समुद्र के अंदर रहेगा। और अंतिम क्वेश्चन पूछा गया है, निकट दृष्टि दोष का क्या अर्थ है या किस कारण से होता है, इसको दूर करने का उपाय। इसमें भी अथवा दिया है, ओमी तथा अनोमी चालकों में अंतर, सेल का आंतरिक प्रतिरोध किसे कहते हैं या जो है किसी सेल का आंतरिक प्रतिरोध किन किन कारकों में होता है। इस सब का जो है एक संक्षिप्त सलूशन यहाँ पर है। जैसे ये पूछा गया है कि बर्फ की गलन, कि बर्फ जो है पिघलने पर उसका टेम्परेचर नियत क्यों रहता है। उन्नीसवां क्वेश्चन में बर्फ के गलन की गुप्त ऊष्मा के कारण बर्फ को गर्म करने पर जब तक सारी बर्फ पिघल नहीं जाती है उसका टेम्परेचर नियत रहता है। तो इसका कारण होगा गुप्त ऊष्मा। अब गुप्त ऊष्मा क्या है, किसी पदार्थ किसी पदार्थ के गलन की गुप्त ऊष्मा ऊष्मा की वह मात्रा है जो उस पदार्थ के एक ग्राम द्रव्यमान को बिना ताप बदले ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में बदलने के लिए दी जाती है। ये लिखना है आपको। और जो उसके साथ उन्नीसवें क्वेश्चन में न्यूमेरिकल पूछा गया है उसको सॉल्व करने के लिए इस प्रकार इसको हल किया जाएगा। भाप द्वारा 100 डिग्री सेल्सियस ताप वाला जल बनने में दी गई ऊष्मा, यानी क्यू वन इसको मान लिया जाए, क्यू वन बराबर एम एल, एम जो है कितना है यहाँ पे पचास है और गुप्त ऊष्मा कितना है 540, दोनों का गुणा करने पे सत्ताईस हज़ार कैलोरी आ गया। फिर 100 डिग्री सेंटीग्रेड ताप वाले जल से पचासी डिग्री सेंटीग्रेड ताप वाला जल बनाने में जल द्वारा दी गई ऊष्मा, इसको क्यू टू मान लिया जाए, बराबर एम एस डेल्टा टी। तो यहाँ पे एम यानी द्रव्यमान पचास है, विशिष्ट ऊष्मा एस पानी का एक हो गया, और ये डेल्टा टी को हम लिखेंगे मैंने कितना जो अंतर हो रहा है तापांतर, तो सौ माइनस पचासी और पचास गुणे एक और सौ माइनस पचासी पंद्रह गुणे सात सौ पचास कैलोरी। अब भाप द्वारा दी गई कुल ऊष्मा क्यू बराबर क्यू वन और क्यू टू को जोड़ दीजिए, सत्ताईस हज़ार प्लस सात सौ पचास कुल आ जाएगा सत्ताईस हज़ार सात सौ पचास कैलोरी। तो ये हो गया उन्नीसवां क्वेश्चन। और इसमें जो अथवा पूछा गया है कि संवेग संरक्षण से यदि दो या दो से अधिक वस्तुओं के समदाब पर कोई बाह्य बल आरोपित ना किया जाए तो उसका संयुक्त संवेग नियत रहता है। इसे ही संवेग संरक्षण का नियम कहते हैं। इसको हम न्यूटन के गति के दूसरे नियम से इसको सिद्ध कर सकते हैं। जैसे एफ बराबर delta P upon delta T, तो इसको हम कह सकते हैं F into delta T equal to delta P. तो यदि एफ मतलब बल जीरो हो जाए तो डेल्टा पी यानी संवेग परिवर्तन भी जीरो रहेगा। तो इस प्रकार इसको कह सकते हैं किसी वस्तु पर बाह्य बल जीरो हो, शर्त यहाँ है कि बाह्य बल शून्य होना चाहिए, तो वस्तु का प्रारंभिक तथा अंतिम संवेग बराबर होता है, अर्थात संवेग संरक्षित रहता है। इसे संवेग संरक्षण का सिद्धांत कहते हैं। इसके साथ ये एक न्यूमेरिकल दिया गया है, इसको सॉल्व करने के लिए ऐसा करेंगे कि पहले लिखेंगे संपूर्ण पत्थर का द्रव्यमान एम बीस के जी और इसका वेग प्रारंभिक वेग जो है पंद्रह मीटर पर सेकंड है। तो जब ये टूटता है तो इसमें संपूर्ण पत्थर का प्रारंभिक संवेग एम इंटू we यानी बीस गुणे पंद्रह तीन सौ किलो के जी मीटर पर सेकंड हो गया। और टूटने के बाद पत्थर के टुकड़ों का द्रव्यमान मान लीजिए बड़ा टुकड़ा एम वन है, छोटा टुकड़ा एम टू है, तो बड़ा एम वन बराबर पंद्रह के जी और छोटा जो है एम टू बराबर पाँच के जी। तो पंद्रह के जी द्रव्यमान के टुकड़े का वेग जो कि न्यूमेरिकल में दिया गया वी वन शून्य है, तो छोटे टुकड़े का वेग ज्ञात कीजिए, यही ज्ञात करना है। और इसको अगले स्टेप में लगाएँगे, पत्थर के टुकड़े का संयुक्त संवेग बराबर M one into M one into V one plus M two into V two. तो पंद्रह गुणे, चूँकि बड़े टुकड़े का वेग शून्य है तो पंद्रह गुणे शून्य प्लस छोटा टुकड़ा जो है पाँच के जी का है और गुणे we to मान लिए गए, ये निकालना है तो पंद्रह गुणे शून्य शून्य हो गया, इसका मतलब पाँच V two kilogram metre per second हो गया संयुक्त संवेग। अब इसको हम प्रारंभिक संवेग बराबर अंतिम संवेग से सल्फ प्रारंभिक संवेग यहाँ पे तीन सौ निकाला गया है, तीन सौ बराबर फाइव we to, इसलिए we to बराबर तीन सौ बटे पाँच यानी साठ मीटर पर सेकंड। तो छोटे टुकड़े का वेग कितना हो गया, साठ मीटर पर सेकंड, यही उसका उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है कि बीसवां क्वेश्चन, तो जब सेल्स इसमें दो का किस उसका जो है पूछा गया है, दूसरा इसमें बीसवां क्वेश्चन पूछा गया है कि किन दो दशाओं में सेल की प्लेटों के बीच का विभवांतर सेल के विद्युत वाहक बल के बराबर होता है। तो इसको इस प्रकार लिखा जा सकता है कि दो कंडीशन होना चाहिए यहाँ पे। पहला है जब सेल से कोई धारा नहीं ली जा रही होती, अर्थात जब सेल खुले परिपथ में होता है तब, और दूसरा है जब सेल का आंतरिक प्रतिरोध शून्य होता है। इन दो कंडीशन में ऐसा होता है। और इसके साथ जो न्यूमेरिकल दिया गया है कि 25 वाट और 200 वाट का बल्ब है तो इनको क्रमशः श्रेणी और समांतर क्रम में जोड़ने पर कौन अधिक प्रकाश देगा। तो इसको लगाने के लिए चूँकि श्रेणी क्रम में जोड़ने पर 25 वाट वाला बल्ब अधिक प्रकाश देगा और समांतर क्रम में जोड़ने पर 200 वाट वाला बल्ब अधिक प्रकाश देगा। जब श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं तो दोनों बल्बों में विद्युत धारा नियत रहती है, यानी आई का मान बराबर होता है, यानी पी बराबर I square R, I square R. यहाँ पे धारा आई नियत है, इसका मतलब पी समानुपाती आर. तो पच्चीस वाट इसकी क्षमता कम है तो इसका प्रतिरोध भी कम होगा। तो 25 वाट के बल्ब का प्रतिरोध कम होने के कारण और धारा जो है समान होने के कारण ये अधिक चमकेगा, अर्थात अधिक प्रकाश देगा। और दूसरा जो है अगर समांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो दोनों बल्बों के लिए वोल्टेज एक ही होगा, अर्थात ऊँची वाट वाले बल्ब के तंतु का प्रतिरोध आर कम होने के कारण उसमें ऊर्जा उत्पन्न ऊर्जा व्यय की दर अधिक होगी। तो इसको P equal to V square upon R, तो आर बराबर क्या हो जाएगा, we square upon P. तो इसका मतलब पी का मान 200 वाट का अधिक है, जब we square बटे दो सौ करेंगे तो इसका जो है रेजिस्टेंट आर का मान कम होगा। जब कम होगा तो ये वाला अधिक, यानी समांतर श्रेणी में 200 वाट का बल्ब अधिक चमकेगा और श्रेणी क्रम में 25 वाट का। इसको आप इस प्रकार समझा सकते हैं। और इसमें अथवा वाला क्वेश्चन दिया है कि आपेक्षिक घनत्व किसे कहते हैं। किसी पदार्थ के घनत्व तथा चार डिग्री सेंटीग्रेड ताप के जल के घनत्व के अनुपात को उसका आपेक्षिक घनत्व कहते हैं। इसका मात्रक पूछा गया है तो आपको लिखना है इसका कोई मात्रक नहीं होता। अगला है कि आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या है। जब कोई वस्तु किसी द्रव में पूरी आंशिक रूप से डुबाई जाती तो उसके भार में कमी होती है आभासी, यह आभासी कमी वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होता है। और इसके साथ एक न्यूमेरिकल दिया गया है, उसको सॉल्व करने के लिए न्यूमेरिकल में बर्फ का आपेक्षिक घनत्व और समुद्री जल का आपेक्षिक घनत्व दिया गया है। तो पूछा गया है कि कितना भाग उसका जो है डूबेगा। तो माना बर्फ के कुल आयतन वी है और उसमें उसका एक्स भाग जल में डूबेगा, तो तैरने के सिद्धांत के अनुसार बर्फ का जल में डूबा आयतन बटे बर्फ का कुल आयतन बराबर बर्फ का आपेक्षिक घनत्व बटे समुद्री जल का आपेक्षिक घनत्व। तो बर्फ का जल में डूबा आयतन क्या हो जाएगा, एक्स, एक्स वी यानी एक्स इंटू एक्स माना गया है, एक्स वी और बर्फ का कुल आयतन वी बराबर इसका आपेक्षिक घनत्व point nine upon point zero three, V V से कट गया तो एक्स बराबर दशमलव नौ बटे एक दशमलव शून्य तीन। इसको हम और दशमलव हटा सकते हैं इसका, तो नब्बे बटे एक सौ तीन भाग जल में डूबेगा, यही इसका आंसर होगा। अब इक्कीसवां क्वेश्चन पूछा है निकट दृष्टि दोष क्या है, इसका कारण निवारण। तो इसको मैं संक्षिप्त में यहाँ पे आपको बता दे रहा हूँ कि इस, इसको मायोपिया भी कहते हैं निकट दृष्टि दोष को। इसमें नेत्र को निकट की वस्तुएं तो स्पष्ट दिखाई देती हैं, परंतु एक निश्चित दूरी से आगे यानी दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती। इसका कारण है नेत्र लेंस की वक्रता बढ़ने के कारण, अर्थात वक्रता त्रिज्या कम हो जाने के कारण नेत्र लेंस की फोकस दूरी घट जाती है। दूसरा, नेत्र लेंस के गोले का व्यास, गोले का व्यास बढ़ जाता, अर्थात नेत्र लेंस तथा रेटिना के बीच की दूरी कुछ अधिक हो जाती है। और इसको दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग करना चाहिए। इसमें एक अथवा करके और पूछा है कि ओमी चालक तथा अनओमी चालक में क्या अंतर है।
देखो ओमी चालक अनोमी, तो ओमी चालक मतलब जो ओम के नियम का पालन करे, अनोमी चालक मतलब जो ओम के नियम का पालन ना करे। तो ओमी चालक क्या है? यदि किसी चालक का ताप तथा अन्य भौतिक अवस्थाएँ ना बदलने पर प्रतिरोध नियत रहे, चाहे चालक के सिरों के बीच कितना ही विभवांतर हो, तब उसे ओमी चालक कहते हैं। जैसे इसका उदाहरण है तांबे का तार और पारा। यदि प्रतिरोध आरोपित विभवांतर के बदलने पर बदल जाता है तब उसे अनोमी चालक कहते हैं, जैसे डायोड बल्ब तथा थर्मिस्टर, ये इसका उदाहरण है। अब पूछा है इसी में दूसरा पार्ट इसका, सेल का आंतरिक प्रतिरोध क्या है, इसका कारण या किस किस फैक्टर पर निर्भर करता है। तो सेल का आंतरिक जब सेल के अपने घोल के कारण उत्पन्न प्रतिरोध को सेल का आंतरिक प्रतिरोध कहते हैं। ये निम्नलिखित कारकों पर निर्भर करता है। पहला है सेल का आंतरिक प्रतिरोध प्लेटों के बीच की दूरी के समानुपाती होता है। दूसरा, घोल में डूबे प्लेटों के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। और तीसरा है घोल की सांद्रता बढ़ाने पर सेल का आंतरिक प्रतिरोध बढ़ जाता है। तो इस प्रकार एक कृषि भौतिकी का मॉडल पेपर का दूसरा भाग है। पहला भाग मैं कल आपको अपलोड किया था, आप इसको जो है एक बार देख के प्रैक्टिस करके आप एग्जाम में जाइए। मैं आशा करता हूँ इसमें से कुछ न कुछ आना चाहिए। Thank you.